हेलो फ्रेंट्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि अगर कोई SDFC Prudence Fund में पान साल के लिए दस साल के लिए लंब सम इन्वेस्ट करता तो उसको कितना रिटर्न मिल सकता था अलग-अलग टाइम के उपर एसजेशी प्रूडेंस यह भी एक बैलेंस काटीग्री का पंड है जो कि काफी पुराना फंड है तो जैसा देख सकते हैं स्टीजेशी मुचल फंड हाउस का फंड है जो कि फेबरई 1994 में लांच हुआ था रिस्ग्रेड हाई है रिटर्न ग्रेड एबरेज है टर्नवर्फ 57 पर्सटेशी परिशने का फंड है जब से लुंच होए तब से 19.50 पर्सेंट परिटर्न दिया है का एक साल के बाद निकालते हैं तो इसमें कोई भी एक दोड नहीं है इसका भी करण्ट आप देख सकते हैं कि अल्मोस्ट 75% के आसपास 70-75% में है और बाकी का डेप्ट में है क्योंकि यह कि अप देखते हैं पांच साल के लिए रिटर्न्स अगर जनरी 2002 में किसी ने इन्वेस्ट किया होता पांच साल के लिए तो दिसमबर दोजार चेंवें उसका पांच साल पूरा होता तो उसका जो एपसल्यूट रिटर्न आता वह पॉर पॉर स्ट्री परसेंट अनि कि अल्मॉस्ट बॉन्वाट हो गया अपका जो कि अनुमलाइज रिटर्न बनता है 42.82 परसेंट आल्मोस्त 3-543 परसेंट का चैटर्न का अगर जनरी 2003 में किया होता तब उसको एपसल्यूट रिटर्न परसेंट यानिकि आपका इसा अल्मोस्त सब्सक्राइब तो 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 उसको काफी अच्छा रिटन मिल सकता था इतना अगर किसी ने जनुरी चार में लगाया होता तो दिशंबर 2008 पूरा होता उसका एक सो एक परसंट पीछे इसके कंपर पीछे में एक साल में देखे कितना ज्यादा डिफरेंस आ इसमें कि दुग ना होता पैसा दुग थोड़ा जाता यानि अनुलाइज रिटन 15 परसंट क्योंकि दिशंबर 2008 तक मार 24 परसंट का 24.42 अलमुस्ट 24 परसंट यह एक अच्छा रिटन है जबकि बीच में 2008 नों का मार्केट क्रेश है जनुरी 2006 में अगर लगाया होता तो दिसंबर 2010 में उसको पांच साल पे 156.2 परसंट अनुलाइज रिटन 20.7 परसंट जबकि बहुत ही अच्छा रिटन है तो एक काफी अच्छा रिटनिस फंड ने दिया है अगर किसे जनुरी 2007 मिल गया होता तो दिसंबर 2011 में पांच साल में उसको 62 परसंट का रिटन मिलता अपसल्यूट जो कि बहुत अच्छा नहीं लेकिन खराब भी नहीं है क्योंकि अनुलाइज रिटनिस का देखे 10 परसं सब्सक्राइब नीचे आया है तो उससाब से अगर देखे तो यह एक अच्छा रिटन है मार्केट कंडिशन के हिसाब से अगर किसे जनुरी 2008 में जैसे मार्केट पीक के पांच लगा तार गिरता गया इसके वाद तो ऐसा कि जैसे आपने पैसल अगले दिन से मार्केट के लिए एक अच्छा रिटन है क्योंकि रिस्तर में बहुत सारे फंट्स ने निगेटिव में रिटन दिया था या कि जीरो के आसपर्स दिया था या एक दो परसेंट का दिया था तो उससाब से यह काफी अच्छा रिटन है अगर जैनुरी 2009 में किसी ने किया होता तो डिस परसेंटी परसेंट से ज्यादा का रिटन है अगर किसे जैनुरी 2010 में किया होता है तो दिसंबर 2014 में इसको 112 परसेंट का अबसलीट रिटन मिलता पांच साल में यानि की अनुलाइज रिटन आपका 16.29 परसेंट जो कि काफी अच्छा है रिटन है जैनुरी 2011 में अगर किसी ने किया तो दिसंबर 2015 में उसको 69.2 परसेंट का रिटन मिलता यानि की अनुलाइज रिटन 11.09 परसेंट यह बहुत अच्छा रिटन नहीं है लेकिन यह खराब रिटन भी नहीं है 11 परसेंट का रिटन भी एक ठीक ठाक रिटन है लंसम इंवस्मे की एक एक अच्छा रिटन है ज्युचा करता है शुक्राइज में बना होता अब हम देखते हैं अगर दस साल के लिए इस पांच साल के जैंगर कोई दस साल के लिए इन्वेस्ट करता तो उसको कितना रिटर्ण मिलता जैसे अगर कि इसे जनुरी 2002 में इन्वेस्ट किया होता समबर 2011 में उसका पांद साल पुरा होता तो दस साल में उसको एपसलूट रिटर्ण 868 परसेंट का 886 परसेंट यानि उसका पैसा आल्मोस्ट दस गुना साड़े नोव गुने से ज़्यादा आल्मोस्ट दस गुना हो गया होता दस साल में जो कि एक बहुत ही अच्छा रिटर्ण है अनुलाइज रिटर्ण इसका 25.48 परसेंट का है अगर जनुरी 2003 में किया होता किसी ने तो दिसम्बर 2012 तक उसको 897.7 परसेंट का एपसलूट रिटर्ण मिलता है नहीं अल्मोस्ट दस गुना उसका पैसा हो गया होता अनुलाइज रिटर्ण 25.86 परसेंट है यह भी बहुत अच्छा रिटर्ण है दस साल की टाइम पिरिट 25.5 परसेंट यानि कि पांच गुना से ज़्यादा अल्मोस्ट पांच गुना के असपास उसके एमांट हो गया होता यानि 18 परसेंट से ज़्यादा का एनुलाइज रिटर्ण यह भी काफी अच्छा रिटर्ण है अगर किसी ने जैनुरी 2005 में किया होता तो दिसम्बर 2014 में में उसका 10 साल कंप्लीट होता उसमें एपसलूट रिटर्ण होता 537 परसेंट यानि कि 6 गुना से ज़्यादा 6 गुना के असपास 20.34 20 परसेंट का रिटर्ण जो कि एक बहुत ही अच्छा रिटर्ण है अगर किसी ने जैनुरी 2006 में किया होता दिसम्बर 2015 में उसका 10 साल काफी अच्छा रिटर्ण है 15 परसेंट से ज्यादा का रिटर्ण है अल्मोस 16 परसेंट इसना अगर कि जनुरी 2007 में किया होता दिसम्बर 2016 में उसका एपसलूट रिटर्ण 259 परसेंट यानि कि आलमोस्ट आपका चाड़े तीन गुना से ज्यादा इसमें पैसा हो गया आप जादा के लिए इंवेस्मेंट पे लंब समीने कभी भी नेगेटिव रिटर्ण नहीं दिया है एवेन 2008 का जो क्रेश था इसकी भी अगर किसी ने लंब समीन्वेस्ट किया तो बेस्ड़ान मार्केट कंडिशन पांच आंप साल में रिटर्ण कम याज़ादा सकता लेकिन न साल के लिए इसने 13.63 परसंट से 25.86 परसंट के लिए इसका मतलब जब भी आपको पान साल से ज़्यादा जिसे साथ साल आठ साल दस साल के लिए इन्वेस्टर ना है तो आप किसी भी मार्केट कंडिशन में एक अच्छे बैलेंस में लंसम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं क्योंकि आप देखें कि दस साल के टाइम इंटर्वल पर मिनिमूम इन्वेस्टमेंट वह भी आल्मस्ट परसंट के आश्काल कि अगर आपका टाइम और जिन तो आप किसी भी बैलेंस में लंसम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक क अगल समिज की वीड़ सताइभ झायों के लिए करें अगल समय समय using kषada कशो्यटी हुए वीडियो करें त Becca